हेलो दोस्तों, डे नंबर 22 100 डे सीरीज चल रही है। पिछले वीडियो में हमने इनकम मेथड को पढ़ा था। इस वीडियो में हमारा मेन पर्पस रहेगा एक्सपेंडिचर मेथड को कंटिन्यू करना। नेशनल इनकम में तीन मेथड क्यों है, ये मैंने पहले वीडियो में दैट इज डे नंबर 29 में शायद मैंने समझाया था कि जिसमें हमने बताया था कि कैसे तीन मेथड मेजर किए जा रहे हैं, तीन मेथड के थ्रू नेशनल इनकम को। इस वीडियो में सोल पर्पस है एक्सपेंडिचर मेथड, लेकिन चीजें रेगुलर क्लास में मैंने आपको डिटेल में इन डेप्थ नॉलेज दे दिया है। इस वीडियो में एक्सपेंडिचर मेथड के वो सारे डिस्कशन करेंगे जो बुक में लिखे हैं, लेकिन क्लास में या स्कूल में या किसी भी तरीके से चीजें छूट जाती हैं और वहां से क्वेश्चन बन जाता है। तो चालू करते हैं। सबसे पहले एक्सपेंडिचर मेथड होता क्या है। This method measures national income as the sum total of final expenditure. सबसे पहले तो एक वर्ड पे फोकस करो, यहां लिखा है फाइनल एक्सपेंडिचर। कहने का यह मतलब कोई भी खर्चा, कोई भी ऐसा खर्चा जो हम इंटरमीडिएट गुड्स पर करने वाले हैं, कोई भी ऐसा खर्चा जो इंटरमीडिएट गुड्स पे करने वाले हैं, वो खर्चा यहां पे इंक्लूड ही नहीं होगा। वो मैं आपको बता देता हूं, यहां पर भी लिख दिया ऑलरेडी। क्या लिखा देखो, expenditure on intermediate goods will not be included. तो आपको क्लियर हो गया कि वो मीनिंग कहां से इलोबरेट, कहां से अराइज हो रही है। अब ये खर्चे जो है फाइनल एक्सपेंडिचर, ये कौन-कौन करने वाला है? तो कौन-कौन करने वाला है दोस्तों, एक हाउस होल्ड है, एक फर्म्स है, गवर्नमेंट है और आपकी कंट्री में आए फॉरेनर्स भी हैं। तो इन चारों सेक्टर का खर्चा हमें फाइनल एक्सपेंडिचर देखना है। हम इंटरमीडिएट एक्सपेंडिचर को कंसीडर नहीं करने वाले, प्रिकॉशन के भी थ्रू मैंने समझा दिया और, और इस मीनिंग के भी through. This total final expenditure is equal to GDP at market price. अब एक चीज ध्यान से समझते हैं, जब हम गवर्नमेंट के, जब हम हाउस होल्ड के, जब हम फर्म्स के और जब हम फॉरेनर्स के फाइनल एक्सपेंडिचर को, कौन से एक्सपेंडिचर को, फाइनल एक्सपेंडिचर को क्या करेंगे, सम करेंगे। किसके किसके खर्चे को, चारों सेक्टर के खर्चे को जब हम सम करेंगे तो हमारा आंसर आएगा दोस्तों जीडीपी एमपी। सर पहला question, why GDP MP? GDP MP ही क्यों? ध्यान से समझना। इनकम मेथड के थ्रू आपका जो आंसर आया था, जल्दी से बोलना दोस्तों, इनकम मेथड का आंसर आया था एनडीपीएफसी। एनडीपीएफसी। अब ये एनडीपीएफसी है, ये हमारे लिए इनकम का काम करती है। कौन सी इनकम का? फैक्टर इनकम का। और हम जब फैक्टर इनकम अर्न करते हैं तो हमारा मेन मोटर रहता है उसे क्या करना, स्पेंड करना, या उसका क्या करना, खर्चा करना। अब जो हम खर्चा करते हैं ये करते हैं दोस्तों दो चीजों पर, गुड्स एंड सर्विसेज पर।
अब एक मैं जो चीज बोलने वाला उसको क्लिक करेंगे जल्दी से। गुड्स एंड सर्विसेज पे जो खर्चा कर रहा है, जो कमाया जिसने फैक्टर्स प्रोडक्शन, वो जो फैक्टर इनकम खर्च करने वाला है, और ये जो गुड्स एंड सर्विसेज है ये प्रोड्यूस्ड है। प्रोड्यूस्ड है मतलब इन गुड्स एंड सर्विसेज को बनाने के लिए कंट्री में कुछ ना कुछ वैल्यू एडिशन हुआ है। वैल्यू एडिशन मतलब कौन सा मेथड दोस्तों? वैल्यू एडेड मेथड। और आपको पता है वैल्यू एडिशन मेथड का फाइनल आंसर जीडीपी एमपी आता है। तो अब ध्यान से समझना एक बहुत इंपॉर्टेंट चीज, इनकम मेथड के थ्रू आपने कलेक्ट की इनकम फैक्टर इनकम के फॉर्म में, उस फैक्टर इनकम को आप खर्च करने वाले हो गुड्स एंड सर्विसेज पर, और जो गुड्स एंड सर्विसेज प्रोड्यूस्ड हैं वो कहीं ना कहीं वैल्यू एडिशन के थ्रू है, और वैल्यू एडिशन का आंसर होता है जीडीपी एमपी। इसका मतलब जब आप एक्सपेंडिचर करोगे वो जीडीपी एमपी के इसलिए इक्वल आने वाली है क्योंकि जो आप एक्सपेंडिचर करोगे वो गुड्स एंड सर्विसेज पर करोगे, और वो गुड्स एंड सर्विसेज जो प्रोड्यूस हुई हैं वो कौन से प्रोसेस के थ्रू ही है? वैल्यू एडिशन के थ्रू, और वैल्यू एडिशन का भी फाइनल आंसर आता है जीडीपी एमपी। इसीलिए एक्सपेंडिचर मेथड का जो आंसर आता है, इसलिए लिखा है total final expenditure is equal to gross domestic product at market price. चलो दोस्तों शुरू करते हैं। इस मेथड के बारे में डिस्कस करने से पहले मैं आपको एक चीज बता दूं कि जब भी आप कोई भी मेथड पढ़ रहे हैं तो आपको एक चीज ध्यान रखनी होगी कि मेथड पढ़ते समय ही, क्वेश्चन सॉल्व करते समय ही आपको सारी प्रिकॉशन बैक टू बैक दिमाग में, सबकॉन्शियस माइंड में पीछे चलती रहनी चाहिए। ऐसा नहीं है आपको अगर लग रहा है ना कि एक्सपेंडिचर मेथड की प्रिकॉशन अलग पॉइंट है इस चैप्टर का, बिल्कुल नहीं, एक्सपेंडिचर मेथड के साथ ही प्रिकॉशन है। तो आगे चलते हैं। तो प्रिकॉशन नंबर अगर अपन दूसरी बात करें, पहली तो हो गई, क्या हो गई, पहले इंटरमीडिएट गुड्स की वैल्यू इंक्लूड नहीं करना है। दूसरा, किसी भी प्रकार के transfer payments are not included. क्यों नहीं इंक्लूड हुए, ध्यान से समझो, ये किस, ये खर्चे किसी भी टाइप के प्रोडक्टिव पर्पस के लिए, प्रोडक्टिव पर्पस के लिए यूज नहीं हो रहे। क्या नहीं हो रहे? प्रोडक्टिव पर्पस के लिए यूज नहीं हो रहे, इसलिए इसे ट्रांसफर पेमेंट को हम इंक्लूड नहीं करेंगे। किसी भी टाइप के सेकेंड हैंड गुड्स को हम जो परचेस है, अगर मान के चलो हम 2022 में एक एक्टिवा बिकी, 2023 में फिर उसे बेचा जा रहा है। 2022 में जब वो पहली बार बिकी थी तो उस पे किया गया खर्चा जो हमने खरीदने पे किया वो एक बार इंक्लूड हो गया। अब 2022 में हम फिर उसी एसेट को फिर से किसी से खरीद रहे हैं तो ये फिर सेकेंड हैंड गुड्स पे खर्चा हुआ। तो ध्यान से समझना, सेकेंड हैंड गुड्स पे किया गया खर्चा परचेस पर विल नॉट बी इंक्लूडेड, इसीलिए क्योंकि ध्यान से सुनेंगे एक लाइन, क्योंकि वो Current flow of current flow of goods and services को इंपैक्ट नहीं कर रहा। Current flow of goods and services को इंपैक्ट नहीं कर रहा। मतलब सर जब 2022 में आपने किसी से खरीदी थी, उस साल जो current flow of goods and services था वो फ़र्स्ट टाइम था। अगर 2022 के बाद 2023 को आप फिर किसी दूसरे से उस एसेट को परचेस कर रहे हो तो वो कौन सा गुड है? सेकेंड हैंड गुड है। और सेकेंड हैंड गुड्स एक बार खरीदा जा चुका है, लेकिन सेकेंड हैंड गुड्स को बेचने के लिए या खरीदने के लिए अगर आप किसी भी टाइप का कमीशन और ब्रोकरेज पे करोगे ना, तो ये उस साल के करंट फ्लो में ऐड होने वाला है। तो ध्यान रखो, समरी बनाते हैं, सेकेंड हैंड गुड्स का परचेस होगा नॉट इंक्लूडेड, लेकिन सेकेंड हैंड गुड्स को परचेस करने के लिए आपने किसी कमीशन या ब्रोकरेज दिया किसी भी इंटरमीडिएटरी को, तो वो ऐड होने वाला है। यहां तक चले दोस्तों, आगे के पॉइंट में आपको धीरे धीरे समझाऊंगा। यहां पर चलते हैं अभी मेथड की तरफ। फाइनल आंसर क्या आने वाला है मेथड का देख लो, क्या आने वाला है? जीडीपी एमपी। क्या आ रहा है? जीडीपी एमपी। मैंने आपको डिटेल में बताया कि जीडीपी एमपी क्यों आएगा। अब हमें चार खर्चे देखने हैं। कौन कौन से खर्चे देखने हैं? हमें देखना है खर्चा प्राइवेट का, हमें देखना है मतलब हाउस होल्ड का, हमें खर्चा देखना है गवर्नमेंट का, हमें खर्चा देखना है फॉरेनर का, हमें खर्चा देखना है फर्म का। तो जो पहला खर्चा है वो है प्राइवेट फाइनल कंजम्पशन एक्सपेंडिचर। ध्यान दो, ये जो खर्चा है दोस्तों हाउस होल्ड का खर्चा है। कौन सा खर्चा है? हाउस होल्ड का खर्चा है। तो देखो हाउस होल्ड के तो बहुत सारे खर्चे हो सकते हैं, जैसे वो अपने प्राइवेट प्राइवेट कंजम्पशन के लिए खर्चा कर सकता है। प्राइवेट कंजम्पशन में सभी रोटी कपड़ा मकान आ गया, या फिर या फिर वो फॉरेन जाके, ये तो हो गया दोस्तों प्राइवेट कंजम्पशन इंडिया के अंदर, इंडिया के अंदर उसने खर्चा कर लिया, तो इंडिया के अंदर वो कहीं भी खर्चा करे प्राइवेट कंजम्पशन में आ गया, इसमें आ गया प्राइवेट कंजम्पशन में आ गया। अब इसके बाद अगर वो फॉरेन टूर करता है, वहां कोई खर्चे करता है, फॉरेन टूर में कोई खर्चा करता है, यह भी इंक्लूड होगा। क्यों सर? खर्चा तो वो फॉरेन में कर रहा है। ध्यान से सुनो दोस्तों, अगर वो खर्चा फॉरेन टूर में कर रहा है तो है तो उसका खर्चा ना, है तो उसका एक्सपेंडिचर ना, और है अगर उसका खर्चा, और वैसे भी वो नॉर्मल रेसिडेंट है। क्या है दोस्तों? नॉर्मल रेसिडेंट। तो नॉर्मल रेसिडेंट का कोई भी खर्चा, चाहे वो रेसिडेंट सॉरी चाहे वो डोमेस्टिक टेरिटरी के अंदर करे, चाहे वो फॉरेन टूर में करे, उस एक्सपेंडिचर को हमको इंक्लूड करना है। बशर्ते एक दिक्कत है, इस खर्चे में, इस खर्चे में एक खर्चा जो कि नॉन रेसिडेंट वाले हमारे इंडिया में कर रहे हो, नॉन रेसिडेंट वाले अगर इंडिया में एक्सपेंडिचर कर रहे हो, उस एक्सपेंडिचर को हमें इंक्लूड नहीं करना है। क्या नहीं करना है? उसे इंक्लूड नहीं करना है, क्योंकि वे उस कंट्री के प्राइवेट फाइनल कंजम्पशन एक्सपेंडिचर में आएगा जिस कंट्री का वो है। तो ध्यान रखते हैं, नॉर्मल रेसिडेंट इंडिया में करे, इंडिया के बाहर करे, एक्सपेंडिचर इंक्लूड होगा। नॉन रेसिडेंट इंडिया में अगर एक्सपेंडिचर करेगा, उसे हमारे एक्सपेंडिचर मेथड में यूज नहीं करेंगे।
और बाकी आपको रेगुलर क्लास में डिटेल में मैंने समझाया है। गवर्नमेंट फाइनल कंजम्पशन एक्सपेंडिचर, इसका जो पॉइंट ऑफ व्यू होता है वो गवर्नमेंट के सारे खर्चे, देखो गवर्नमेंट के दो टाइप के खर्चे, with the motive of, with the motive of social, uh, welfare and with the motive of, with the motive of profit maximization. तो दो खर्चे देखो एक बार, ये है social welfare, with the motive of social welfare, और दूसरा है दोस्तों with the motive of profit. ठीक है, अब ध्यान से समझना अगली चीज। तो बेसिकली गवर्नमेंट के क्या-क्या खर्चे हो रहे हैं, जैसे उन्होंने इंटरमीडिएट गुड्स, सॉरी उन्होंने, हाँ उन्होंने इंटरमीडिएट गुड्स परचेस किया, इंटरमीडिएट गुड्स परचेस किया क्योंकि उन्हें आउटपुट बनाना है। फिर उन्होंने, अ, एडमिनिस्ट्रेशन पर खर्चा किया, एडमिनिस्ट्रेटिव एक्सपेंडिचर हुए। दूसरा उनको अगर मान के चलो उनको, अ, अंडरटेकिंग पीएसयू उसको चलाने के लिए कोई एक्सपेंडिचर करना पड़ रहा है। ये सारे खर्चे, ये सारे खर्चे गवर्नमेंट के खर्चे तो हैं, ये पूरे खर्चे हो गए, लेकिन, लेकिन इसमें से हमको माइनस करना पड़ेगा जो वो सेल कर रहे हैं, sale of goods and services. क्या कर रहे हैं? Sale of goods and services. मतलब सर ध्यान से समझो, ये तीनों, ये तीनों कहीं ना कहीं मिलके क्या बन रहे हैं? एक्सपेंडिचर बन रहे हैं। और कहीं ना कहीं ये जो है, ये जो है, ये इनके लिए क्या है दोस्तों? इनकम है। तो हमको क्या करना है, गवर्नमेंट की, गवर्नमेंट के एक्सपेंडिचर के बारे में पूरी वैल्यू और उसमें से जो इनकम है उसको माइनस करना है, क्योंकि हमको सिर्फ देखना है गवर्नमेंट का खर्चा, हमको सिर्फ क्या देखना है? गवर्नमेंट का खर्चा। और जो सेल हुआ है वो तो खर्चा है नहीं, वो तो इनकम है। इसीलिए अगर हम देखें तो वैसे, वैसे यहां पर एक, अ, अ, एक क्वेश्चन में ऐसा स्पेसिफिकली नहीं आएगा कि इनकम भी है, गवर्नमेंट का एक्सपेंडिचर है। 99% क्वेश्चन में गवर्नमेंट फाइनल कंजम्पशन एक्सपेंडिचर दिया होता है। लेकिन आपको एक चीज ध्यान रखनी है कि गवर्नमेंट का खर्चा कैसे निकलेगा, जो भी उन्होंने खर्चा किया है, whatever may be the they spent, उसमें से जो उनकी इनकम है उसको हटाना पड़ेगा। आगे चलते हैं, ग्रॉस डोमेस्टिक कैपिटल फॉर्मेशन। अब इस चीज को ध्यान से समझना दोस्तों, ये थोड़ा सा ट्रिकी चीज, इसमें थोड़ा ध्यान देंगे। सबसे पहली बात, सबसे पहली बात यहां लिखा है कैपिटल फॉर्मेशन वर्ड, इस पे ध्यान देंगे। क्या लिखा है? कैपिटल फॉर्मेशन। ये जो कैपिटल फॉर्मेशन है ये हमारे कंट्री के कैपिटल स्टॉक को बढ़ाता है। किसको बढ़ाता है? कैपिटल स्टॉक को। तो any addition to capital stock will be included in gross domestic capital formation और ग्रॉस इन्वेस्टमेंट। इन्वेस्टमेंट वर्ड क्यों यूज हो रहा है? इन्वेस्टमेंट इसलिए हो रहा है क्योंकि इन्वेस्टमेंट से ही आपकी एसेट बढ़ती है और हमको क्या देखना है? कैपिटल स्टॉक, और कैपिटल स्टॉक ही आपके कंट्री के एसेट को इंक्रीज करेगा। अब देखो दोस्तों, जब भी आप इन्वेस्टमेंट करते हो, जब भी आप इन्वेस्टमेंट करते हो तो दो टाइप के इन्वेस्टमेंट होते हैं। एक होता है ऐसा इन्वेस्टमेंट जो आपने फिक्स्ड इन्वेस्टमेंट किया। फिक्स्ड इन्वेस्टमेंट मतलब आपने फिक्स्ड एसेट परचेज की। कौन सी एसेट परचेज की? फिक्स्ड एसेट। अब वो चाहे फर्म खरीदे, आप खरीदो, गवर्नमेंट खरीदे, कोई भी ऐसा खर्चा जो आपकी फिक्स एसेट को बढ़ा रहा है और ऐसा खर्चा जो आपके करंट एसेट को बढ़ा रहा है, तो वो कौन सा खर्चा हो जाएगा या वो कौन सा इन्वेस्टमेंट हो जाएगा? करंट इन्वेस्टमेंट। अब एक बार और चीज मैं बता देता हूं, जितने भी नॉर्मल रेसिडेंट है, जितने भी गवर्नमेंट एंटरप्राइजेस है, जितने भी फर्म है, ये सारे मिलके जो इन्वेस्टमेंट करेंगे उसको हम दो पार्ट में डिवाइड कर रहे हैं। एक ऐसा खर्चा, एक ऐसा इन्वेस्टमेंट जो फिक्स एसेट है, एक ऐसा खर्चा जो करंट इन्वेस्टमेंट है। और करंट इन्वेस्टमेंट को ही अलग नाम से अगर पुकारना चाहें तो अपन बना सकते हैं इसको इन्वेंट्री इन्वेस्टमेंट। और जब आप करंट एसेट लेते हो तो जरूरी नहीं है कि वो विद इन ईयर में, विद इन ईयर में प्रोडक्शन पर्पस के लिए पूरा यूज हो जाए। तो उसके लिए हमको एक काम करना पड़ता है, इस साल जो हमने लिया क्लोजिंग स्टॉक, पिछले साल का ऐसा स्टॉक जो हम यूज नहीं कर पाए उसको हमें हटाना पड़ेगा। तो इन्वेंट्री इन्वेस्टमेंट में आपको ध्यान रखना होगा कि ऐसा करंट इन्वेस्टमेंट जो इस साल हुआ तो है, लेकिन उसमें कुछ ऐसे भी इन्वेस्टमेंट होंगे जो पिछले साल परचेस किए होंगे लेकिन यूज इस साल नहीं हो पाए, तो उसको हटाना पड़ेगा। और मैंने एक बात बोली थी, इंटरमीडिएट गुड्स, ऐसा कोई भी इंटरमीडिएट गुड्स जो इस साल ड्यूरिंग द ईयर यूज नहीं हुआ वो इंटरमीडिएट गुड्स अब नहीं माना जाएगा। ये मैंने वीडियो में एक्सप्लेन किया है। अब फिक्स इन्वेस्टमेंट, अब एक चीज ध्यान से समझो, जो फिक्स इन्वेस्टमेंट है वो तो बहुत लोग कर रहे हैं, फिक्स इन्वेस्टमेंट फर्म भी कर रही है, फिक्स इन्वेस्टमेंट गवर्नमेंट भी कर रहे हैं, और फिक्स इन्वेस्टमेंट हम रेसिडेंट भी कर रहे हैं, हम रेसिडेंट भी कर रहे हैं। फर्म कौन सा इन्वेस्टमेंट कर रही है सर? वो कर रही है ग्रॉस बिजनेस इन्वेस्टमेंट। वो क्या कर रही है? Gross business investment. अब फर्म कौन सी कौन सी एसेट लेता है सर? फर्म एसेट लेगा प्लांट एंड मशीनरी, वो लेगा टूल्स, वो लेगा इक्विपमेंट, वो लेगा बिल्डिंग, ये सारे वो खर्चे करेगा। और वो कौन से खर्चे होने चाहिए दोस्तों? फिक्स एसेट। ठीक है, अब गवर्नमेंट की अगर बात करें तो गवर्नमेंट कौन सा खर्चा करेगा? Gross public investment. Public investment मतलब वो public at a large use करने के लिए, पब्लिक के लिए वो कुछ खर्चे करने वाला है। और वो कौन से खर्चे हो जाएंगे? वो हो जाएगा दोस्तों ब्रिज हो जाएगा, वो हो जाएगा फ्लाईओवर्स, वो हो जाएगा रोड्स। ये सारे खर्चे अगेन गवर्नमेंट के कौन से होने चाहिए? जो फिक्स एसेट क्रिएट करे। और रेसिडेंट, हम जो खर्चा करते हैं वो एसेट के फॉर्म में एक ही जगह खर्चा होता है, वो है gross residential investment. Residential investment मतलब जब हम नया घर खरीदते, कौन सा घर? नया, पुराना घर नहीं, सेकेंड हैंड तो वैसे भी नहीं आ रहा है अपन, पहले देख लो, पहले ही यहां लिख चुका हूं मैं, सेकेंड हैंड गुड्स इंक्लूड नहीं होने वाला, मैं पहले लिख चुका हूं। तो सेकेंड हैंड घर की तो बात ही नहीं हो रही, बात किसकी हो रही है? न्यू हाउसेस। किसकी बात हो रही है? न्यू हाउसेस। अब मैं आपको एक चीज समझाता हूं, आप जितने भी जितने भी फिक्स इन्वेस्टमेंट उठा लो, चाहे फर्म के उठा लो, चाहे गवर्नमेंट के उठा लो, चाहे रेसिडेंट के उठा लो, ये सारे लोग ग्रॉस बिजनेस की बात कर रहे हैं। यहां भी ग्रॉस रेसिडेंशियल, यहां भी ग्रॉस पब्लिक, यहां भी ग्रॉस बिजनेस। तो ऐसा फिक्स इन्वेस्टमेंट जो ग्रॉस, ग्रॉस है जिसमें अभी डेप्रिसिएशन यूज नहीं हुआ है, तो वो जो खर्चा होता है उसको बोलते हैं दोस्तों ग्रॉस डोमेस्टिक fixed investment, उसको क्या बोलते हैं? ग्रॉस डोमेस्टिक फिक्स्ड इन्वेस्टमेंट। क्यों? क्योंकि ये गवर्नमेंट, फर्म और रेसिडेंट का तीनों का मिला के ऐसा डोमेस्टिक इन्वेस्टमेंट है जिसपे डेप्रिसिएशन यूज या डिडक्ट नहीं हुआ है, और वो इन्वेस्टमेंट है क्योंकि उसमें कौन सी एसेट क्रिएट हो रही है? Fixed investment. Current investment तो मैंने समझा दिया। अब बात करते हैं इस मेथड के, इस मेथड के ऐसे कंपोनेंट जो थोड़ा सा कंफ्यूजन इसमें थोड़ा कम है। तो नेट एक्सपोर्ट मतलब जितने भी कंट्री के एक्सपोर्ट्स हुए उसमें से हम माइनस करेंगे इंपोर्ट्स को। क्या माइनस करेंगे? उसके इंपोर्ट को। तो यह आ जाएगा दोस्तों नेट एक्सपोर्ट, मतलब एक्सपोर्ट मतलब जितना भी पैसा आया और इंपोर्ट मतलब जितना भी हमने पे किया उस खर्चे को माइनस कर देते हैं। लेकिन कभी-कभी इस क्वेश्चंस में एक दिक्कत होती है। देखो अगर नेट एक्सपोर्ट्स माइनस में दिया है, नेट एक्सपोर्ट माइनस में दिया है, तो आप साइन तो नेट एक्सपोर्ट के सामने प्लस का लगाओगे, यहाँ प्लस का साइन लगेगा, माइनस में वैल्यू दी रहेगी तो वो आप अलजेब्रिक मैथमेटिकल देखना। लेकिन अगर क्वेश्चन में नेट इंपोर्ट दिया है, नेट इंपोर्ट दिया है तो यहाँ प्लस का साइन नहीं लगेगा, बल्कि यहाँ क्या लगेगा? माइनस। तो एक बार और, नेट एक्सपोर्ट दिया है, माइनस में दिया है, तो साइन तो आप प्लस का लगाओगे, लेकिन माइनस का साइन होने के कारण वो वैल्यू माइनस हो जाएगी, डिडक्ट हो जाएगी। लेकिन नेट इंपोर्ट दिया है तो उसको हमेशा क्या करना है, अपने को माइनस करना है। अब एक चीज मैं आपको लास्ट में मैं क्लियर करना चाहता हूं, एक चीज ध्यान से समझेंगे। जो थर्ड कंपोनेंट है जीडीसीएफ, वो निकलता है दोस्तों ग्रॉस डोमेस्टिक फिक्स्ड इन्वेस्टमेंट से प्लस करंट इन्वेस्टमेंट से। तो जीडीसीएफ कैसे निकलेगा? Gross domestic fixed investment plus current investment. अब एक चीज इसमें ध्यान रखना, कभी-कभी क्वेश्चन में जीडीसीएफ की जगह आपको दे देगा दोस्तों एनडीसीएफ। क्या दे देगा? एनडीसीएफ। तो कुछ नहीं, आपको पहले जीडीसीएफ निकालने के लिए, आपको जीडीसीएफ निकालने के लिए एनडीसीएफ में आपको ऐड करना पड़ेगा डेप्रिसिएशन। अगर आप डेप्रिसिएशन ऐड कर गए तो ये नेट किसमें चेंज हो जाएगा? ग्रॉस में, और आपकी वैल्यू क्या आ जाएगी? जीडीसीएफ। तो अगर नेट दिया है तो उसको ग्रॉस में कन्वर्ट करने के लिए क्या ऐड करना पड़ेगा? डेप्रिसिएशन। और एक बात ध्यान रखेंगे, एक बात ध्यान रखेंगे कि ग्रॉस डोमेस्टिक कैपिटल फॉर्मेशन जो है इसको ग्रॉस इन्वेस्टमेंट के नाम से भी पुकारते हैं, तो कंफ्यूजन नहीं होना चाहिए। प्रिकॉशंस की तरफ चलते हैं दोस्तों। प्रिकॉशन में एक है परचेज ऑफ फाइनेंशियल एसेट, क्योंकि ये सिर्फ और सिर्फ mere transfer only, transfer of title है, ये एक्चुअल खर्चा नहीं हुआ, सिर्फ और सिर्फ क्या हुआ दोस्तों? मेयर ट्रांसफर ऑफ टाइटल, इसलिए इसको इंक्लूड नहीं करेंगे। लेकिन हॉवेवर ऐसा कोई भी अगर कमीशन, जैसे आपने ग्रो ऐप को दिया या फिर आपने जीरोधा को दिया, ऐसा कोई भी ब्रोकर अगर आप पे कर, पे कर रहे हो फाइनेंशियल एसेट को परचेस करने के लिए, तो वो वाला खर्चा इस साल ऐड होगा। और लास्ट है expenditure on own account of production.
अगर आप खुद के लिए कोई गुड्स परचेस कर परचेस कर रहे हो फैक्ट्री के लिए तो वो खर्चा है। दूसरा, अगर आप खुद प्रोड्यूस कर रहे हो गुड्स सेल्फ कंजम्पशन के लिए तो उस पर किया गया खर्चा भी इंक्लूड होगा। और अगर आपने कोई इनपुट लगाए हैं जो ओन अकाउंट पे है, ओन अकाउंट मतलब आपने खुद लगाए थे, तो उसका भी खर्चा यूज होगा। रीजन बीइंग ये सारे खर्चे दोस्तों प्रोडक्टिव पर्पस के लिए, किसके लिए है? प्रोडक्टिव पर्पस के लिए। तो जब प्रोडक्टिव पर्पस के लिए है तो इसका मतलब ऐसे खर्चों को भी इंक्लूड करना पड़ेगा। अब ध्यान देते हैं एक्सपेंडिचर मेथड में आपको तीन बातें याद रखनी। पहली आंसर आएगा जीडीपीएमपी, दूसरा थर्ड जो है, थर्ड जो है आ, कौन सा वाला point, third gross domestic capital formation, इसको ध्यान देना है। एंड uh, सबसे इंपॉर्टेंट, सबसे इंपॉर्टेंट प्रिकॉशंस में आपको चीजें क्लियर रखनी है। यहां पे खत्म होता है दोस्तों एक्सपेंडिचर मेथड। आगे चालू करते हैं ऐसा टॉपिक जो बार-बार एग्जाम में आए हैं, रियल जीडीपी, नॉमिनल जीडीपी, वो सारी चीजें डिस्कस करते हैं।